दोस्तों तो आप गूगल प्ले स्टोर से जाके Unacademy का दोस्तों लर्निंग ऐप आप डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर दोस्तों आप MPPSC VYAPAM या फिर जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं वहां पर सेलेक्ट करके दोस्तों आप सर्च का ऊपर ऑप्शन आएगा, वहां पर प्रमोद राणा सर्च करके हमारे साथ जुड़ जाइए। वहां पर दोस्तों हिस्ट्री, पॉलिटी और कोर्सेज सभी स्टार्ट किए जा रहे हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर दोस्तों आप डायरेक्ट सर्च करके भी जुड़ सकते हैं और डेमो के माध्यम से देख सकते हैं किस तरह पढ़ाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो भारत सरकार रेलवे मंत्री जो रेल भर्ती बोर्ड है उसका दोस्तों जो ये सीईएन जो एनटीपीसी है उसके लिए दोस्तों नोटिफिकेशन आ चुका है। और देखिए दोस्तों आरआरबी की वेबसाइट पर ये कह रहे थे कि 28 फरवरी से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे, परंतु कारणवश दोस्तों ऑफिशियल अपडेट भी हो चुका है कि एक तारीख से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे, यानी दोस्तों एक मार्च से आप फॉर्म भर सकेंगे। किसके दोस्तों? जो ये एनटीपीसी के हैं। तो इस वीडियो में अच्छे से सब कुछ बताया जाएगा और आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। तो जल्दी से दोस्तों आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, लाइक के बटन को आप जल्दी से दबा दीजिए। तो देखिए दोस्तों ये रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ये बताया गया है कि भारतीय नागरिकों को सब कुछ आप फॉर्म भर सकते हैं। सभी दृष्टिकोण से पूर्ण आवेदन दिनांक दोस्तों बारह चार दो हजार उन्नीस के बजे तक चुने गए रेलवे भर्ती बोर्ड को ऑनलाइन प्रस्तुत किया जाना, यानी दोस्तों आप 12 अप्रैल 2019 तक फॉर्म भर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों एक झलक में रिक्तियों का विवरण दे रखा है। इसमें देखिए दोस्तों आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि 12वीं या दोस्तों इसके समकक्ष परीक्षा की दोस्तों न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता और आयु दोस्तों आपकी एक सात दो हजार उन्नीस को 18 से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। जिसमें देखिए दोस्तों कनिष्ठ लिपिक सह टंकक की, लेखा लिपिक सह टंकक की, ट्रेन लिपिक की, वाणिज्यिक सह टिकट लिपिक की और ये दोस्तों बताई गई है। और प्रारंभिक वेतन उन्नीस हजार नौ सौ इसका है, उन्नीस हजार नौ सौ इसका है, उन्नीस हजार नौ सौ इसका है और इक्कीस हजार सात सौ इसी का है। तो ये कुल योग बताया गया। अब देख लीजिए दोस्तों विश्वविद्यालय उपाधि या समकक्ष स्तर के न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता यानी जो विश्वविद्यालय उपाधि यानी जो ग्रेजुएशन है उसके लिए दोस्तों ये बताया गया यातायात सहायक, गुड्स गार्ड, वरिष्ठ वाणिज्यिक सह टिकट लिपिक, वरिष्ठ लिपिक सह टंकक, कनिष्ठ लेखा सहायक सह टंकक, वरिष्ठ समयपाल, वाणिज्यिक प्रशिक्षु, स्टेशन मास्टर, तो ये सभी की दोस्तों सैलरी भी आपको बताई गई है। प्रारंभिक वेतन देख सकते हैं इसका पच्चीस हजार पाँच सौ, उनतीस हजार दो सौ, उनतीस हजार दो सौ, उनतीस हजार दो सौ, ये पैंतीस हजार चार सौ और पैंतीस हजार चार सौ हो जाएगा। इसी के साथ साथ देख लीजिए विभिन्न पात्र श्रेणियों के लिए आयु में छूट यानी जो आरक्षण है वो लेते हैं उनको आयु में छूट भी मिल जाएगी। और उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वे ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि अर्थात दोस्तों इकतीस तीन दो हजार उन्नीस है। दोस्तों क्या जो अंतिम तिथि है वो दोस्तों क्या ऑनलाइन पंजीकरण की इकतीस तीन दो हजार उन्नीस है, वो जो मैंने ऊपर बताई थी वो गलती से हो गया था। उसके लिए दोस्तों निर्धारित सभी योग्यता प्राप्त होनी चाहिए, यानी दोस्तों इस समय तक जब भी आप दोस्तों इकतीस तीन दो हजार उन्नीस तक यदि आप ट्वेल्थ पास हो चुके हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं या फिर ग्रेजुएट हो चुके हैं तो इस डेट तक दोस्तों कहने का मतलब यह है कि आपके हाथ में डिग्री होनी चाहिए।
यानी दोस्तों आपका रिजल्ट आ जाना चुका होगा, तो ही दोस्तों आप इस फॉर्म को भरें। यदि आप ऐसे पहले भर देते हैं तो आगे जाके आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों यदि आप फॉर्म को उसी डेट में नहीं आया, यानी दोस्तों इकतीस इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस से पहले आपके पास मार्कशीट या जो भी प्रूफ नहीं है तो आप इस फॉर्म को नहीं भरें। इसी के साथ साथ आवेदन जमा करने के पश्चात भी किंतु आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि के भीतर संशोधन शुल्क जमा करने के उपरांत उम्मीदवार आवेदन विवरण में चयनित आरआरबी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के अतिरिक्त अन्य विवरणों को संशोधन कर सकते हैं। आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि दोस्तों क्या दिनांक बारह चार दो हज़ार उन्नीस है। उसके पश्चात दोस्तों आवेदन में दी गई जानकारी के संशोधन के लिए प्रस्तुत किसी भी अभ्यावेदन पर आरआरबी द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। के साथ साथ दोस्तों आवेदन किए गए पद से संबंधित दो दोस्तों चिकित्सा मानक है, मानकों को दोस्तों पूरा न करने वाले उम्मीदवारों को वैकल्पिक नियुक्ति नहीं दी जाएगी। यानी दोस्तों जो भी आपका ये जो उसके मेडिकल होगा तो वो भी आपका होना चाहिए। इसके बाद देख लीजिए दोस्तों बाद देख लीजिए दोस्तों आप क्या पदों के लिए चिकित्सा मानक क्या क्या है। तो देखिए दोस्तों ये चिकित्सा मानक बताया गया है। तो दोस्तों चिकित्सा मानक ए टू देख लीजिए, जिसमें सामान्य फिटनेस होना चाहिए। इसमें दोस्तों क्या शारीरिक तौर पर पूर्णतः स्वस्थ होना चाहिए। और दृष्टि मानक में बताया गया दूरदृष्टि दोस्तों six by nine six by nine बिना चश्मे के होना चाहिए, यानी कोहरा परीक्षा नहीं। इसी के साथ साथ नजदीक की दृष्टि दोस्तों S N zero point six zero point six बिना चश्मे के होना चाहिए, ये बताया गया। और इसी की तरह दोस्तों ये six by nine six by nine चश्मे के साथ अथवा बिना चश्मे के होना चाहिए। और लेंसों की पावर जो है वो टू डी से अधिक ना हो और नजदीक की दृष्टि ये बताया गया। इसी तरह दोस्तों ये आप देख सकते हैं। इसी तरह दोस्तों उपयुक्त चिकित्सा मानक केवल सूचक हैं तथा ये विस्तृत नहीं है तथा ये उम्मीदवारों पर सामान्यतः लागू होते हैं। के साथ साथ दोस्तों देख लीजिए उम्र सीमा में क्या छूट दी गई है, अठारह से तीस तक है, यानी अनारक्षित वर्ग के जो लोग हैं वो दो सात नाइनटीन एटी नाइन जन्म है वो भी बढ़ सकते हैं, या अन्य पिछड़ा वर्ग वाले दो सात नाइनटीन एटी सिक्स वाले भी बढ़ सकते हैं, अनुसूचित जाति और जनजाति के नाइनटीन एटी फोर वाले भी बढ़ सकते हैं। और सभी समुदाय या श्रेणी के लिए एक सात दो हज़ार एक से ये गिनती हो गई, यानी अठारह से लेके जो भी ये आरक्षण में छूट दे रखी है उस अनुसार। अब देख लीजिए दोस्तों ये आयु में छूट दे रखी है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन वर्ष पांच वर्ष और ये आगे बताया गया, तो ये भी आप देख सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों दोस्तों सातवें सीपीसी का जो मैंने स्तर फाइव ये चार पाँच और छः बताया था वो दोस्तों ऊपर उसमें भी आप देख सकते हैं कि इस अनुसार आयु में छूट दे रखी है। इसके बाद शैक्षणिक योग्यताएं बताई थी कि उस अनुसार जो ऊपर बताया गया था उससे पहले आपके पास डिग्री या जो भी ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए। मार्कशीट मतलब एक तरह से ट्वेल्थ पास होना चाहिए। परीक्षा शुल्क देख लीजिए दोस्तों, परीक्षा शुल्क पाँच सौ रुपीज़ है, जिसमें चार सौ रुपीज़ क्या आपके वापस हो जाएंगे यदि आप सीबीटी वन देंगे तो। उसके बाद दोस्तों ये आरक्षण वर्ग वालों के लिए ढाई सौ रुपीज़ रखा गया है। शुल्क के भुगतान का माध्यम ये बताया गया किस तरह आपको करना है।
इसी के साथ साथ दोस्तों जो सवर्ण है उनको 10% आरक्षण भी दे रखा है, ये भी आप देख सकते हैं। जिनमें दोस्तों ये बताया गया 5 एकड़ या उससे अधिक कृषि भूमि ना हो, 1000 वर्ग फीट या उससे अधिक का आवासीय फ्लैट ना हो, अधिसूचित नगर पालिकाओं में 100 वर्ग गज और उससे अधिक का आवासीय भूखंड ना हो, अधिसूचित नगर पालिकाओं के अलावा <clears throat> अन्य क्षेत्रों में दोस्तों 200 वर्ग गज और उससे अधिक का आवासीय भूखंड ना हो। के बाद देखिए दोस्तों जो ये भर्ती प्रक्रिया होगी ये दो चरणों में होगी, जिसमें देखिए दोस्तों भर्ती की प्रक्रिया में पहला चरण कंप्यूटर आधारित परीक्षा यानी सीबीटी आपका हो जाएगा और द्वितीय चरण दोस्तों कंप्यूटर आधारित परीक्षा, कंप्यूटर आधारित परीक्षा टंकण कौशल यानी आपकी जो टाइपिंग की स्पीड है वो होगा परीक्षा या कंप्यूटर आधारित अभिक्षमता परीक्षा यथा लागू और दस्तावेज सत्यापन या चिकित्सा परीक्षा शामिल है। चयन दोस्तों कंप्यूटर आधारित परीक्षा के आधार पर योग्यता के अनुसार अचूक रूप से किया जाएगा। चयन दोस्तों अचूक रूप से मेरिट के अनुसार उपयुक्त भर्ती चरणों के आधार पर किया जाएगा। कंप्यूटर आधारित परीक्षा, टंकण कौशल परीक्षा, कंप्यूटर <clears throat> या आधारित अभिक्षमता परीक्षा, दस्तावेज सत्यापन, चिकित्सा परीक्षा या यथा लागू अतिरिक्त क्रियाकलाप के लिए तिथि, समय और स्थान का निर्धारण रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा ये किया जाएगा। यानी एक तरह से दोस्तों पहले आपका प्री होगा जिसमें सीबीटी पूछेंगे और मेंस में दोस्तों आपका ये कंप्यूटर का टाइपिंग होगा और कंप्यूटर की आपको जानकारी भी होनी चाहिए, तो ये भी आप देख सकते हैं। और प्रथम चरण कंप्यूटर आधारित परीक्षा में ये बताया गया है। देखिए दोस्तों परीक्षा की अवधि 90 मिनट की होगी। सामान्य जागरूकता के 40 प्रश्न, गणित के 30 प्रश्न, सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति के 30 प्रश्न, यानी सबसे ज्यादा आपको ध्यान जीके पर देना। और प्रश्नों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी, 100 हो जाएगी। स्क्राइब की सहायता प्राप्त करने वाले योग्य ये जो उम्मीदवार हैं इनके लिए 120 मिनट होगा। और दोस्तों गलत उत्तर पर 1/3 अंक काटा जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से किसमें क्या क्या पूछा जाएगा। गणित में ये बताए गए जो नॉर्मली पूछे जाते हैं, सामान्य बुद्धि और तर्क शक्ति में भी बताए गए जो नॉर्मली पूछे जाते हैं, सामान्य जागरूकता में आप देख लीजिए कि ये इस अनुसार पूछा जाएगा। और विभिन्न समुदायों में पात्रता के लिए अंकों का न्यूनतम परसेंट बताया गया, अनारक्षित को 40%, अन्य पिछड़ा वर्ग को 30% तो मिनिमम लाने, अनुसूचित जाति को 30% और अनुसूचित जनजाति को 25% लाने ही होंगे। और द्वितीय चरण देखिए कंप्यूटर आधारित परीक्षा, ये जो अर्थात जो स्तर 2 3 4 5 6 उसके लिए वर्गीकृत दोस्तों कठिनाई स्तर की अलग अलग द्वितीय चरण की कंप्यूटर आधारित परीक्षा ली जाएगी। वे सभी पद जो दोस्तों 7वें सीपीसी के अंतर्गत समान स्तर पर आते हैं उनके लिए समान द्वितीय चरण कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी। दोस्तों कंप्यूटर आधारित परीक्षा परीक्षा के प्रथम चरण से प्राप्त सामान्यीकृत अंक तथा शैक्षणिक योग्यता अर्थात जो ट्वेल्थ है उसको ध्यान में रखते हुए उनके द्वारा प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न पदों के लिए दोस्तों विकल्प के आधार पर कंप्यूटर द्वितीय चरण की परीक्षा के लिए उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। द्वितीय चरण के लिए दोस्तों शॉर्टलिस्ट किए जाने वाले उम्मीदवारों की संख्या कंप्यूटर आधारित परीक्षा के प्रथम चरण में जो प्राप्त उनके मेरिट सह पदों के विकल्प के अनुसार रेलवे भर्ती बोर्ड के विरुद्ध अधिसूचित समुदायवार रिक्त पदों की संख्या से 20 गुना ये लिए जाएंगे। तथापि दोस्तों कुल या किसी विनिर्दिष्ट कोटि में सभी अधिसूचित पदों के लिए आवश्यकता के अनुसार पर्याप्त उम्मीदवारों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए इस सीमा को बढ़ाने या घटाने का अधिकार भी रेलों को है। तो द्वितीय चरण दोस्तों कंप्यूटर आधारित परीक्षा के लिए परीक्षा अवधि तथा प्रश्नों की संख्या ये बताई गई है, वही होंगे 90 मिनट सामान्य जागरूकता के 50, 35 से मैथ के और 35 ये रीजनिंग के हो जाएंगे। टोटल प्रश्नों की कुल संख्या कितनी 120 हो जाएगी और इसमें भी 1/3 काटा जाएगा और जिसमें गणित बताया गया, रीजनिंग बताया गया और सामान्य जागरूकता ये बताया गया है। के बाद दोस्तों कंप्यूटर आधारित अभिक्षमता परीक्षा सीबीएटी ये केवल उन उम्मीदवारों के लिए जिन्होंने यातायात सहायक और स्टेशन मास्टर का विकल्प चुना है। तो अर्हता अंक देखिए दोस्तों, उम्मीदवारों को अर्हता प्राप्त करने के लिए प्रत्येक टेस्ट बैटरी में न्यूनतम दोस्तों 42 अंकों की टी स्कोर प्राप्त करना होगा। यह समुदाय या श्रेणी अर्थात अनारक्षित ये बताया गया। इस अनुसार दोस्तों भूतपूर्व सैनिक होने के बावजूद सभी उम्मीदवारों के लिए ये लागू होगा। दोस्तों टाइपिंग कौशल परीक्षा भी कुछ के लिए होगा, जिसमें वरिष्ठ लिपिक सेट अंकक, लेखा लिपिक सेट अंकक, वरिष्ठ समयपाल ये सभी के लिए बताया गया, जिसमें दोस्तों आपको बिना ये जांच सुविधा के बिना अंग्रेजी में दोस्तों 30 शब्द प्रति मिनट या हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट टाइप आपको करनी होगी। उसके बाद दोस्तों क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसी के साथ साथ दोस्तों इस परीक्षा में क्या नॉर्मलाइजेशन भी होगा। तो इस अनुसार आप देख सकते हैं जबकि ऑनलाइन एग्जाम होता है जिसमें दोस्तों नॉर्मलाइजेशन भी होता है। और इसी के साथ साथ दोस्तों आप अनअकैडमी पे हमारे साथ जुड़ जाइए। अनअकैडमी का ऐप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके वहां दोस्तों अच्छे से सभी एग्जाम्स की तैयारी करवाई जा रही है। और दोस्तों हिस्ट्री चल रहा है जिसमें हिस्ट्री कंप्लीट होने वाला है और फिर पॉलिटी स्टार्ट हो जाएगा। तो जल्दी से आप जुड़ जाइए। और इसी के साथ साथ दोस्तों इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं और अपने सभी दोस्तों में आप शेयर जरूर करें। और नए मेहमानों से विनती है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। और आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जाके दोस्तों हमारे साथ जुड़ के सभी वीडियोस देख सकते हैं रेलवे के जो कि अपलोड किए गए हैं। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।